स्वागत है आपका अपने चानल आरोग ये इंडिया में दोस्तों अगर आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन आपको दिख रहा है उसको प्रेस जरूर करें दोस्तों मौनसून में एडीज मच्छरों के काटने से डेंगू होता है ये एक तरह की महमारी है इसकी शुरूआत सामान्य बुखार से ही होती है और फिर ये भयान अकुरूप ले सकता है ये दिल को भी प्रभावित करता है इस बिमारी का अगर तुरंत इलाज नहीं किया ज खार, उल्टी, सिर दर्द, आखों के पीछे दर्द होना और जोडों वं मास पेशियों में तीवर दर्द होना इस बिमारी की जांच कम प्लेटलेट्स से होती है जो की रक्त की जांच से की जा सकती है पेट में तेज दर्द होना, पेशी शूल, लिवर में फ्लूइड का जमा होना, सीने में फ्लूइड का जमा होना, रक्त में प्लेटलेट्स का कम होना, या हैमरेज आधी की शिकायत होने पर तुरंत रक्त की जाच करवानी चाहिए। दिल की सिहत पर तुरंत ध्यान ना दिया जाए, तो ये जानलेवा भी साबित हो सकता है। इनोट्रोप्स और हालत के मताबिक स्थाई या अस्थाई तौर पर पेसमिकर आधी का इस्तमाल किया जा सकता है। दिल के मरीजों को भी पता होना चाहिए कि डेंगू उनके लिए कितना खतरनाक साबित हो सकता है। और उन्हें डेंगू से बचने के लिए बारिश के मौसम में पूरा ध्यान रखना चाहिए। इसके लिए घर के आसपास की जगह को साफ सुत्रा रखना जरूरी है। देंगू के बुखार से पीडित रोगी को जिस मच्छर ने काटा है उस मच्छर के काटने से डेंगू का वाइरस फैलता है। इसलिए डेंगू से बचने का सबसे सरल और एक मात्र उपाय है कि मच्छर के काटने से बचें। इस रोग की सबसे बुरी बात ये है कि इसकी कोई सटीक दवा, टीका या इलाज नहीं है डेंगू के मच्छर के काटने से बचाव के लिए आप सिर्फ मौस्किटो रेपलेंट या साफ सफाई रखकर ही आप इससे बच सकते हैं तो दोस्तों अगर आप भी दिल के मरीज हैं तो अपनी सेहत का बेहत खयाल रखें कि आपको डेंगू जैसी गंभीर बिमारी हरगिज ना हो हेल्दी, हिट और फिट रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल आरोग्य इंडिया सुअस्त भारत की सुअस्त परंपरा को धन्यवाद